स्वागत है दोस्तों आपका Amplifier World चैनल में और आज बातें करने वाला हूँ three band tone control circuit diagram की। तो देखिए इसमें खास बात यह होगी कि इसमें मिलेगा आपको सुपर मिड, यानी कि मिड की क्वालिटी बाकी से बेहतर रहेगी। और रही बात ट्रिबल की, तो ट्रिबल की क्वालिटी इसमें होगी ब्राइट। जी हाँ, ब्राइट ट्रिबल से मतलब है कि उसमें जो है हायर फ्रीक्वेंसी का जो रिस्पॉन्स है वो काफ़ी ज़्यादा रहेगा, बशर्ते आप अच्छा ट्विटर यूज़ करें। तो चलिए इसका सर्किट डायग्राम देखते हैं। तो यहाँ पर ड्यूल ऑप एम्प का यूज़ किया जा रहा है। ड्यूल ऑप एम्प यानी कि आप फोर फाइव फाइव एट या N E double five three two use कर सकते हैं या कोई और डबल ऑप एम्प यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर फोर फाइव फाइव एट इसका यूज़ किया जा रहा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ऑप एम्प में दो इनपुट होते हैं, एक इन्वर्टिंग इनपुट और एक नॉन इन्वर्टिंग इनपुट। तो जो पॉजिटिव है वो इन्वर्टिंग इनपुट होता है और यहाँ पर दो उसके लेग्स हैं, ये पॉजिटिव एंड निगेटिव सप्लाई है। तो positive input and negative input के अलावा प्लस माइनस सप्लाई की ये पिन होती है। तो प्लस माइनस सप्लाई की पिन अलग है और positive input and negative input ये अलग है। तो निगेटिव को हम नॉन इन्वर्टिंग इनपुट कहते हैं और पॉजिटिव को इन्वर्टिंग इनपुट कहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इन्वर्टिंग इनपुट पिन को ग्राउंड कर दिया गया है और नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पिन पर एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर लगाकर सिग्नल इनपुट दिया जा रहा है। सिग्नल इनपुट देने के लिए एक 10 के की रेजिस्टेंस और 4.7 यूएफ ये कैपेसिटर का यूज़ किया गया है। यहाँ पर आप 1 यूएफ का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन बेस की क्वालिटी मेंटेन रहने के लिए रिकमेंडेशन ये है कि आप यहाँ 4.7 यूएफ यूज़ करें। इसके बाद देखिए यहाँ से हमें एक आउटपुट मिलेगा और ये आउटपुट हमें एक कैपेसिटर के ज़रिए लेना है। यहाँ पर भी इसकी वैल्यू 4.7 माइक्रोफेराड। यहाँ पर आप 63 वोल्ट का यूज़ कीजिए, क्योंकि मार्केट में ये 63 वोल्ट से नीचे के कैपेसिटर ये मिल नहीं पाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। 4.7 यूएफ 63 वोल्ट का यूज़ किया जा सकता है आसानी से। और इसके बाद यहाँ पर देखिए एक फीडबैक का नेटवर्क लगाना होता है और ये गेन के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगती है। यहाँ पर लगने वाली रेजिस्टेंस की वैल्यू जितनी ज़्यादा होगी, इस ऑप एम्प का सिग्नल आउटपुट लेवल उतना ही ज़्यादा होगा। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन ये है कि आप यहाँ 100 के का एक रेजिस्टेंस लगाएं और इसी 100 के रेजिस्टेंस के पैरेलल में ही एक बहुत ही कम वैल्यू का कैपेसिटर लगता है, जो कि 22 पीएफ से लेके सैंतालीस पीएफ के आसपास हो सकता है। कई बार आप 10 पीएफ भी लगा सकते हैं। इसको लगा देने से ये होगा कि हाई ट्रिबल करने पर, जैसे ट्रिबल आप हाईएस्ट पोजीशन पे जब ओपन करेंगे तो एक चरचराहट की आवाज़ आती है, वो इससे कम हो जाती है या फिर नहीं आती है।
अभी तक आपने ये जो सर्किट देखा है, ये टोन कंट्रोल सेक्शन का गेन बूस्टर सर्किट है। अब यहाँ पर जो सिग्नल मिलेगा, ये बूस्ट लेवल पर सिग्नल मिलेगा, यानी कि इनपुट से ज़्यादा लेवल का सिग्नल यहाँ मिलेगा और यहाँ पर ये टोन कंट्रोल सेक्शन में भेजा जाएगा और इस टोन कंट्रोल सेक्शन से मन चाही फ्रीक्वेंसी एडजस्ट करके हमें एक आउटपुट मिलेगा जो कि पावर एम्पलीफायर को जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बेस कंट्रोल सेक्शन का मैंने सर्किट ड्रॉ किया है। तो ये जो यहाँ पर बेस का कंट्रोल लगा है, ये 50 के का कंट्रोलर लगेगा बेस के लिए और उसी के अक्रॉस में 104 का ये कैपेसिटर है। और देखिए सिग्नल यहाँ फीड होगा 6.8 के इस रेजिस्टेंस के ज़रिए। तो जो हमें आउटपुट सिग्नल मिल रहा है, ये आउटपुट वाला सिग्नल जो मिल रहा है, यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लगाकर हमें ये सिग्नल इस ओर देना है। तो यहाँ पर रेजिस्टेंस आप 10 के का लगा सकते हैं या फिर 22 के भी लगाई जा सकती है। इस रेजिस्टेंस की हायर वैल्यू से गेन कम हो सकता है, तो आप यहाँ पर 10 के या 22 के जो आपको अवेलेबल हो आप वो लगा सकते हैं। इसके बाद देखिए टोन कंट्रोल सेक्शन को काम करने के लिए यहाँ पर हमें एक और ऑप एम्प की ज़रूरत पड़ेगी। जैसा कि आप जानते हैं 4558 इस आईसी में दो ऑप एम्प होते हैं, यानी कि डुअल ऑप एम्प होने के कारण एक ऑप एम्प जो है हमने यहाँ पर गेन बूस्ट के लिए यूज़ किया है और दूसरा ऑप एम्प हम यहाँ पर टोन कंट्रोल को मॉडिफिकेशन के लिए यूज़ कर रहे हैं। इसके बाद बेस और ट्रिबल ये दोनों सिग्नल नॉन इन्वर्टिंग इनपुट इस पिन पर आएंगे। तो उसके पहले हम क्या करेंगे, नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पिन और आउटपुट पिन इसके बीच में एक लो वैल्यू का कैपेसिटर लगाएंगे। तो इस तरीके से यहाँ पर 47 PF या 33 PF का ये कैपेसिटर आप यहाँ पर लगा सकते हैं। इसको लगाने से फ़ायदा ये होगा, जब आप ट्रिबल को मैक्सिमम ओपन करेंगे तो एक हाई ट्रिबल पर क्लिपिंग की प्रॉब्लम आती है, वो इस कैपेसिटर लगाने से ये प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद देखिए जो बेस का कंट्रोल है सेंटर पिन से, इसके नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर देने के पहले हमें 8.2 के ये रेजिस्टेंस लगानी होती है। अब जैसे कि आप यहाँ पर जानते हैं कि यहाँ पर हमने 10 के का रेजिस्टेंस या 22 के ये रिकमेंड किया था, तो चलिए यहाँ इसकी वैल्यू लिख देता हूँ मैं, 10 के के ये रेजिस्टेंस की वैल्यू है। अब देखिए जो BASS MID TREBLE यानी कि जो टोन कंट्रोल सेक्शन होता है उसमें जो भी रेजिस्टेंस लगती है सभी क्वार्टर वाट में लगती है, क्योंकि वहाँ पर कोई करंट फ्लो नहीं होता, ओनली जस्ट सिग्नल फ्लो होते हैं, इसीलिए क्वार्टर वाट की रेजिस्टेंस काफ़ी है। अब यहाँ पर देखिए इधर 6.8 के का रेजिस्टेंस लगा है और दूसरी तरफ भी 6.8 के का रेजिस्टेंस लगा है, तो ये आउटपुट साइड जुड़ जाएगा। इस तरीके से जोड़ दिया हमने।
अब जैसे जब आप बेस का कंट्रोल यानी कि इधर से सिग्नल मिल रहा है तो बेस का जो कंट्रोल है जब इधर साइड रोटेट करेंगे तो मैक्सिमम सिग्नल फ्लो होगा और इस वजह से आउटपुट में हमें ज़्यादा बेस मिलेगा। अब जैसे यहाँ पर 104 का ये कैपेसिटर ये बेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अगर आप इस कैपेसिटर को हटा देते हैं तो आपको बेस में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क देखने को मिलेगा, यानी कि क्वालिटी काफ़ी बिगड़ जाएगी। बेस का फ्रीक्वेंसी चेंज करने के लिए आप वहाँ पर वन टू फोर भी यूज़ कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक हमने ट्रेबल का कंट्रोल लिया है, लेकिन यहाँ पर ट्रेबल के कंट्रोल में कोई रेजिस्टेंस यूज़ नहीं हो रही है। डायरेक्टली जो ट्रेबल का कंट्रोल रहेगा उसके फर्स्ट एंड लास्ट पिन पर इस तरीके से इनपुट एंड आउटपुट इस तरीके से कनेक्ट हो जाएगा। अब जो भी सिग्नल हमें मिलेगा सेंटर पिन से मिलेगा, तो सेंटर पिन से जो सिग्नल मिलेगा वो सिग्नल हमें एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर के through non inverting input pin पर देना है। तो देखिए यहाँ से हमने एक सिग्नल सेंटर पिन से उठाया है, तो ये हमारा ट्रिबल का कंट्रोल है, इसलिए यहाँ टी आर ई मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ। तो जैसे ही हम इसको टुवर्ड्स सिग्नल साइड शिफ्ट करेंगे कंट्रोल को, तो हमें मैक्सिमम सिग्नल मिलेगा और ये जितना भी सिग्नल आएगा ये रेजिस्टेंस और कैपेसिटर के थ्रू जब जाएगा तो कैपेसिटर इसमें हायर फ्रीक्वेंसी को ही अलाउ करेगा, यानी कि यहाँ से केवल हाई फ्रीक्वेंसी इस नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर जाएगी और आउटपुट में हमें ट्रिबल मिलेगा। तो इस तरीके से यहाँ पर ये कैपेसिटर की वैल्यू के ऊपर आपका ट्रिबल डिसाइड होता है। तो यहाँ पर रिकमेंडेशन ये है आप यहाँ पर 182 ये कैपेसिटर यूज़ करें। तो 182 अगर नहीं मिलता तो ट्रिपल टू यानी कि 222 यूज़ किया जा सकता है, लेकिन हायर वैल्यू का कैपेसिटर आप शिफ्ट करेंगे जैसे जैसे तो इसमें ट्रिबल के साथ साथ थोड़ी मिड फ्रीक्वेंसी भी जाने लगेगी। इसीलिए अच्छा ये है कि यहाँ पर आप 152 या 182 यूज़ करें। तो यहाँ पर बेस एंड ट्रिबल के कंट्रोल हो चुके हैं। अब देखते हैं मीट का कंट्रोल। तो देखिए मीट का जो कंट्रोल रहेगा वो टेन के का रहेगा और इस कंट्रोल के दोनों साइड में 1.5 के ये रेजिस्टेंस यूज़ होगी। तो एक साइड सिग्नल साइड से जुड़ी है और दूसरा आउटपुट साइड से जुड़ेगी इस तरीके से। तो इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो यहाँ इस तरीके से ये हमने जोड़ दिया। अब जो मीट का कंट्रोल है, जैसे बेस एंड ट्रेबल 50 के है और मीट का कंट्रोल 10 के है। अगर यहाँ आप 50 के यूज़ करते हैं तो हो सकता है परफॉर्मेंस में थोड़ा फ़र्क पड़ जाए, इसीलिए रिकमेंडेशन ये है कि आप यहाँ पर 10 के का ही यूज़ करें। इसके बाद देखिए यहाँ मीट के मीट कंट्रोल के सेंटर पिन से हमें एक रेजिस्टेंस लगानी है और एक कैपेसिटर लगाना, जस्ट लाइक बिल्कुल ट्रिबल के जैसा ही है। यहाँ पर कैपेसिटर और रेजिस्टेंस की वैल्यू लिख देते हैं। तो यहाँ रेजिस्टेंस की वैल्यू 6.8 के एंड कैपेसिटर के वैल्यू 683 है। 683 मतलब होता है 68 नैनोफैराड, लेकिन ये आउटपुट हमें नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर नहीं देना है। देखिए यहाँ पर नहीं देना है, इसे हमें देना है इन्वर्टिंग इनपुट यानी प्लस वाली पिन पर। तो देखिए बेस और ट्रेबल जा रहा है नॉन इन्वर्टिंग इनपुट पर और जो ट्रिबल है वो इन्वर्टिंग इनपुट पर जा रहा है। तो देखिए इस तरीके से कनेक्शन हो जाएंगे।
ये क्रॉस वायर यहाँ से इस तरीके से ये कनेक्ट नहीं है, क्रॉस वायर का सिंबल। अगर हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं तो इसमें मिड के साथ साथ ट्रिबल भी चली जाएगी। अगर हमें ट्रिबल को कैंसिल करना है तो इस पिन पर जो भी ट्रिबल वाले सिग्नल है उन्हें ग्राउंड करना होगा। तो इसके लिए यहाँ पर एक रेजिस्टेंस और कैपेसिटर का नेटवर्क लगाना होगा। तो यहाँ पर देखिए हमने एक कैपेसिटर लगाया है, इसकी वैल्यू 223 यानी 22 नैनो फैराड है, उसको ग्राउंड किया है। सेम इसी के पैरेलल में एक रेजिस्टेंस लगाया है, टेन के की रेजिस्टेंस है, उसको लेके ग्राउंड किया हुआ है। तो यहाँ पर ये टेन के की रेजिस्टेंस है इस तरीके से और ये ग्राउंड से कनेक्ट हो गई है। अब यहाँ, अब इससे होगा ये कि जो भी हायर फ्रीक्वेंसी है, मिड के अलावा जो हाई फ्रीक्वेंसी जो जा रही थी, वो ये जो रेजिस्टेंस और कैपेसिटर का नेटवर्क है इसके ज़रिए ग्राउंड हो जाएगी। और इससे फ़ायदा ये होगा, जब भी, भी आप मिड को ओपन करेंगे तो आपको मिड फ्रीक्वेंसी ज़्यादा सुनाई देगी और ट्रिबल की फ्रीक्वेंसी यहाँ पर ग्राउंड होने से ट्रिबल का इफेक्ट मिड के जैसे कंट्रोल को आप जब ओपन करेंगे तो ट्रिबल का इफेक्ट आपको नहीं सुनाई देगा। तो इस तरीके से बेस, मिड एंड ट्रिबल यहाँ कंप्लीट हो चुका है। अब आउटपुट हमें लेना है इसके आउटपुट पिन से। तो ये आउटपुट हमें मिलेगा 4.7 माइक्रोफैराड 63 वोल्ट ये कैपेसिटर के जरिए। यहाँ पर आप दूसरा कैपेसिटर जस्ट लाइक वन यूएफबी लगा सकते हैं। तो यहाँ से हमें आउटपुट मिलेगी। ये आउटपुट हमें डायरेक्टली किसी पावर एम्पलीफायर को फीड करनी होती है। अक्सर ऐसा देखा जाता है, अगर यहाँ से डायरेक्टली आउटपुट किसी एम्पलीफायर को दे देते हैं और गेन काफ़ी ज़्यादा हो तो एक विसल की आवाज़ सुनाई देती है। तो उसको रोकने के लिए यहाँ पर आप एक 22 के का रेजिस्टेंस लगाकर आउटपुट किसी पावर एम्पलीफायर में दे सकते हैं। तो यहाँ रेजिस्टेंस ड्रॉ नहीं किया है, लेकिन आप उस रेजिस्टेंस को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों अभी तक जो सर्किट है इसमें जो ट्रिबल की क्वालिटी है एक नॉर्मल जो बास ट्रेबल की क्वालिटी है वैसे ही होगी, लेकिन यहाँ पर अगर आप एक कैपेसिटर अप्लाई कर देते हैं 103 या 223 इस नंबर का, तो इसमें क्या होगा कि जो आपको जो ट्रिबल का आउटपुट है उसकी जो शार्पनेस है वो काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। तो यहाँ रिकमेंडेशन ये है कि आप यहाँ पर 103 का कैपेसिटर लगा दें। अगर आप यहाँ पर टेन के की जगह ट्वेंटी टू के लगा के यहाँ पर 103 या 223 लगाते हैं तो ट्रिबल की क्वालिटी और भी बेहतर हो जाएगी और आप काफ़ी मतलब हाई फ्रीक्वेंसीज़ को सपोर्ट करने वाले बेहतरीन ट्यूटर लगाकर आप एक हाई क्वालिटी ट्रिबल का आनंद ले सकते हैं। और मिड फ्रीक्वेंसी के लिए यहाँ पर आप देख ही रहे हैं नेटवर्क को हमने किस तरीके से स्ट्रेंथन किया है। नेक्स्ट इसके बाद दोस्तों हम इसके पावर सप्लाई पर डिस्कशन करते हैं। तो देखिए हमें किसी भी पावर एम्पलीफायर से इसे रन कराना है जो कि प्लस माइनस फिफ्टी वोल्ट या सिक्सटी वोल्ट की पावर सप्लाई से चल रहा हो, तो इस तरीके का आप रेजिस्टेंस और जीनर डायोड का अरेंजमेंट कर सकते हैं पावर सप्लाई बनाने के लिए। तो यहाँ पर देखिए 4.7 के 1 वाट की दो रेजिस्टेंस ले रखी है जो कि positive 50 volt and minus fifty volt की लाइन से कनेक्ट है।
इसके बाद देखिए यहाँ पर हमें दो जीनर डायोड लगाने होते हैं। ये दो जीनर डायोड लिए हैं मैंने, जो कि 12 वोल्ट या फिर 15 वोल्ट के हो सकते हैं। ये जीनर डायोड यहाँ रिकमेंडेशन ये है कि आप 15 वोल्ट पर चलाइए, क्योंकि ये ऑप एम्प आईसी के लिए 15 वोल्ट का जीनर डायोड जो भी स्टैंडर्ड कंपनीज होती है 15 वोल्ट ही रिकमेंड करती है। इसके बाद यहाँ पर एक और जीनर डायोड लेना है जो निगेटिव साइड को क्लैम्प करेगा वोल्टेज। यहाँ पर 15 वोल्ट का जीनर जब आप लगाते हैं तो जो ऑप एम्प आईसी है वो ओरिजिनल होनी चाहिए, क्योंकि फेक आईसी 15 वोल्ट पर अक्सर फेल हो जाया करती है। तो अगर आपके पास ओरिजिनल आईसी नहीं है तो आप यहाँ पर 10 वोल्ट का जीनर यूज़ करिए। इसके बाद ये जो आउटपुट मिल रहा है हमें, यहाँ पर हमें एक फ़िल्टर कैपेसिटर स्मॉल वैल्यू का आप लगा सकते हैं, जो कि 100 यूएफ से 220 यूएफ के बीच में हो सकता है। इस तरीके से ये कैपेसिटर लगाकर ये पावर सप्लाई हमारी रेडी हो जाती है। तो इस तरीके से यहाँ पर दो कैपेसिटर ड्रॉ किए हैं। ये दोनों कैपेसिटर की वैल्यू 220 यूएफ, यहाँ पर देखिए वोल्टेज 15 वोल्ट है तो आप 25 वोल्ट का कैपेसिटर यूज़ कर सकते हैं। तो ये माइनस फिफ्टीन वोल्ट यहाँ से आपको मिलेगा, यहाँ से प्लस फिफ्टीन वोल्ट मिलेगा और ग्राउंड जो है यहाँ से मिल जाएगा। कैपेसिटर की वैल्यू 220 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट, इसकी वैल्यू यहाँ लिख देते हैं। सेम वैसे ही यहाँ पर पॉजिटिव साइड में 220 माइक्रोफैराड 25 वोल्ट। अगर 25 वोल्ट आपको नहीं मिलता है, ज़्यादा वोल्ट का मिलता है तो कोई इशू नहीं है, आप ज़्यादा वोल्ट का भी लगा सकते हैं, बस उसका साइज़ बढ़ जाएगा। तो इस तरीके से ये पावर सप्लाई रेडी हो गई है। अब ये पावर सप्लाई हमें देना है यहाँ पर प्लस वीसीसी पिन, यहाँ पर हमें देना है प्लस पंद्रह वोल्ट और यहाँ पर देना है माइनस फिफ्टीन वोल्ट। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर सर्किट की सिंप्लिसिटी बढ़ाने के लिए हम एक आईसी ड्रॉ करेंगे और आईसी के पिन कॉन्फ़िगरेशन के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये 4558 ये एक 8 पिन की आईसी है और इसका फर्स्ट पिन के तरफ एक डॉट बना हुआ होता है और इसके इस तरीके से पिन होते हैं। तो चार पिन एक साइड, दूसरे साइड चार पिन होते हैं। तो यहाँ पर इस आईसी में दो ऑप एम्प इस तरीके से होते हैं। पिन नंबर एक ये डॉट की ओर होता है, तो यहाँ पर पिन नंबर एक है, ये पिन नंबर एक लिखा है, दो तीन और ये पिन नंबर चार, ये पिन नंबर पाँच यहाँ हो जाता है, छः सात और ये पिन नंबर आठ यहाँ हो जाता है। अगर आप इसे ध्यान से देखें तो ये आईसी के दो पार्ट हो रहे हैं। तो पिन नंबर एक से पिन नंबर तीन तक एक पार्ट है, यानी एक चार तक समझ जाइए। ये इस तरीके से हाफ हाफ पार्ट हो गया। तो यहाँ पर एक ऑप एम्प है, यहाँ एक ऑप एम्प है। जब हमने सर्किट डायग्राम ड्रॉ किया था तो यहाँ पर देखिए दो इनपुट बताए थे, एक नॉन इन्वर्टिंग इनपुट और एक इन्वर्टिंग इनपुट। तो प्लस एंड माइनस से इसको इंडिकेट किया था। तो यहाँ पर देखिए प्लस एंड माइनस इस तरीके से है।
और आउटपुट हमें ये इस तरीके से आउटपुट मिल रहा है। ये आउटपुट हमारा पिन नंबर वन हो गया। ये एक ऑप एम्प का हो चुका है। अब इस आईसी के पिन के हिसाब से यहाँ पर ड्राइंग में हम पिन नंबर लिख देते हैं। तो चलिए ये जो पिन है इस तरीके से जहाँ जो नंबर की पिन आ रही है मैं उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर पिन कॉन्फ़िगरेशन ड्राइंग में लिख देता हूँ। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं पिन नंबर आठ पॉजिटिव सप्लाई है तो ये हमारी हो जाएगी पिन नंबर आठ। और पिन नंबर चार निगेटिव सप्लाई है तो ये पिन नंबर फोर हो जाएगी। अब देखिए वन नंबर से हमें आउटपुट मिल रहा है और टू और थ्री इस तरीके से inverting and non inverting input है तो पिन नंबर टू ये हो जाएगी, पिन नंबर थ्री जो इन्वर्टिंग इनपुट है यहाँ पर ये इस तरीके से पिन नंबर थ्री ये हो जाएगी और पहली पिन आउटपुट मिल रही है तो ये पहली पिन हो जाएगी। अब सेम ऑप एम्प का जो दूसरा पार्ट है उसका भी इस तरीके से लिख देते हैं। तो पिन नंबर फाइव जो है इन्वर्टिंग इनपुट है तो देखिए पिन नंबर फाइव ये हो गई हमारी पिन नंबर फाइव। नेक्स्ट इसके बाद non inverting input pin number six है तो ये पिन नंबर सिक्स हमारी नॉन इन्वर्टिंग इनपुट है। और इसके बाद आउटपुट जो मिल रहा है ये इस तरीके से ये output pin pin number seven और पावर सप्लाई की पिन दोनों ऑप एम्प के लिए कॉमन है तो इसीलिए एक ही साइड में लिखा हुआ है। तो इस तरीके से इस आईसी की डिटेल मैंने यहाँ पर लिख दी है। उम्मीद है बहुत से बंदों को अब ये समझ में आ गया होगा, पिक्चर क्लियर हो गया होगा कि किसी भी ऑप एम्प से किस तरीके से बास ट्रेबल डिज़ाइन किया जा सकता है। यहाँ पावर सप्लाई अगर आप 70 वोल्ट रखते हैं तो आपको 5.6 के की रेजिस्टेंस यूज़ करनी होगी 4.7 के की जगह, और आप इसे डायरेक्टली 12 वोल्ट से चलाते हैं तो आप वहाँ पर 100 ओम की रेजिस्टेंस यूज़ कीजिए। तो दोस्तों ये रहा बेस मिड ट्रिबल का सर्किट। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching and have a nice day.